Hello everyone, welcome to learner bee. I am Shivani Chauhan. इस वीडियो में हम लोग देखेंगे क्लास एट्थ हिंदी की बुक का चैप्टर फोर्टीन अकबरी लोटा, जो कि लिखा है, इसके जो राइटर हैं वो है अन्नपूर्णानंद वर्मा। तो इसके हम क्वेश्चन आंसर्स देखेंगे। पहला क्वेश्चन है, लाला ने लोटा ले लिया, बोले कुछ नहीं, अपनी पत्नी का अदब मानते थे। लाला झाऊलाल को बेढंगा लोटा बिल्कुल पसंद नहीं था, फिर भी उन्होंने लोटा ले लिया। आपके विचार से वे चुपचाप क्यों रहे? अपने विचार लिखिए। तो देखिए, जो लोटा था ना, वो बहुत ही अजीबो गरीब अजीब सा लोटा था, फिर भी जो है झाऊलाल ने उसके बारे में कुछ नहीं कहा और चुपचाप ले लिया। तो भाई ऐसा क्यों है, क्यों किया उन्होंने ऐसे? तो इसका आंसर हो जाएगा, लाला झाऊलाल को बेढंगा लोटा बिल्कुल पसंद नहीं था। तो जो बेढंगा लोटा था ना, वो लाला झाऊलाल को बिल्कुल भी पसंद नहीं था, फिर भी उन्होंने चुपचाप लोटा ले लिया क्योंकि उन्हें अपनी पत्नी के गुस्से का डर था और वे उससे किसी भी प्रकार का झगड़ा मोल नहीं लेना चाहते थे। उन्हें यह भी डर था कि अगर पानी पीने से मना किया तो पता नहीं इससे भी ख़राब बर्तन में पानी और खाना मिल सकता है। तो लाला झाऊलाल को बेढंगा लोटा पसंद तो था नहीं, मगर चुपचाप फिर भी उन्होंने वो उस लोटे को ले लिया क्योंकि उन्हें अपनी पत्नी के गुस्से का डर था। वो सोच रहे थे अगर बोलेंगे ये उल्टा है, मतलब अच्छा नहीं है लोटा, तो पत्नी से झगड़ा हो जाएगा और क्या पता फिर उससे ख़राब बर्तन में खाना मिले। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाला झाऊलाल ने फ़ौरन दो और दो जोड़कर स्थिति को समझ लिया। आपके विचार से लाला झाऊलाल ने कौन-कौन सी बातें समझ ली होंगी? तो फ़ौरन मतलब दो और दो जोड़ करके का मतलब होता है कि फटाफट से जो भी परिस्थिति थी ना उसको समझ लिया। तो वो क्या स्थिति थी ये हमें बताना है। इसका आंसर है, लाला झाऊलाल ने देखा कि एक भारी भीड़ उनके आंगन में घुस आई है। भीड़ में प्रधान पात्र एक अंग्रेज़ हैं जो सिर पर पैर तक, सिर से पैर तक भीगे हुए हैं और एक पैर पर खड़ा हुआ दूसरे पैर को हाथ से सहला रहा है। उसी के पास अपने लोटे को पड़ा देखकर लाला झा झाऊलाल जी ने फौरन दो और दो जोड़कर स्थिति को समझ लिया कि इसी लोटे से इस अंग्रेज को चोट लगी है। वह अंग्रेज अब झगड़ा ज़रूर करेगा और आसपास बहुत सारे लोग जमा होकर तरह-तरह की बातें करेंगे। तो देखिए इसका आंसर ऐसे हो जाएगा कि लाला झाऊलाल ने ना जब देखा कि काफ़ी भारी सी भीड़, मतलब बहुत भीड़ जो है वो आंगन में घुस आई है, भीड़ के जो सबसे इम्पॉर्टेंट पात्र थे, प्रधान पात्र थे, वो कौन थे? वो थे एक अंग्रेज़ जो पूरी तरह से भीगे हुए थे। उनके पास ही एक लोटा पड़ा था। तो अब झाऊलाल को समझ आ गया कि भाई इस लोटे ने ही कुछ गड़बड़ करी है और इस लोटे की वजह से अंग्रेज़ के चोट लगी है। अब वो अंग्रेज़ यहाँ पर झगड़ा करने के लिए आया हुआ है और इसीलिए ही भीड़ इकट्ठा हुई पड़ी है वहाँ पर। नेक्स्ट है क्वेश्चन, अंग्रेज़ के सामने बिलवासी जी ने झाऊलाल को पहचानने तक से क्यों इनकार कर दिया था? आपके विचार से बिलवासी जी ऐसा अजीब व्यवहार क्यों कर रहे थे, स्पष्ट कीजिए।
तो अंग्रेज़ के सामने बिलवासी जी ने ना, इसका उत्तर देख लेते हैं पहले। अंग्रेज़ के सामने बिलवासी जी ने पहचानने तक से इनकार कर दिया, ताकि अंग्रेज़ को शक हो, ना हो जाए कि वो दोनों एक दूसरे से आपस में मिले हुए हैं। अगर शक हो जाएगा तो जो योजना वह बना रहे हैं, वह कामयाब नहीं हो पाएगी। तो वो इसलिए अजीब सा व्यवहार कर रहे थे बिलवासी जी, ताकि अंग्रेज़ जो है उसको किसी योजना के बारे में, उनकी जो योजना वो लोग बना रहे थे ना बिलवासी और ये झाऊलाल, इनकी योजना के बारे में अंग्रेज़ को पता ना चल जाए। फिर बिलवासी जी ऐसा अजीब व्यवहार इसलिए कर रहे थे क्योंकि वह चाहते थे कि अंग्रेज़ वह लोटा महँगे से महँगे दामों में खरीद ले और उनकी समस्या का समाधान हो जाए। वो चाहते थे कि अंग्रेज़ जो है लोटा, उन्होंने कहानी बनाती थी कि लोटा जो है वो अकबर के समय का है और ये बड़ा ही प्राचीन लोटा है, तो ताकि वो अंग्रेज़ जो है उसको पुरानी चीज़ें इकट्ठे करने का शौक था, वो उसको खरीद लेता तो उनका काम बन जाता, वो लोटा भी चला जाता और पैसे भी मिल जाते। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिलवासी जी ने रुपयों का प्रबंध कहाँ से किया था, लिखिए। तो बिलवासी जी ने रुपयों का प्रबंध कहाँ से किया था? इसका आंसर है, बिलवासी जी ने रुपयों का प्रबंध अपनी पत्नी के संदूक से निकाल कर किया। यह काम उन्होंने इतनी सफाई से किया कि पत्नी को पता भी नहीं चला और काम योजना के मुताबिक ठीक प्रकार से हो गया। तो बिलवासी जी ने अपनी पत्नी के संदूक से पैसे निकाल कर पैसों का प्रबंध किया। नेक्स्ट है, आपके विचार से अंग्रेज ने यह पुराना लोटा क्यों खरीद लिया? आपस में चर्चा करके वास्तविक कारण की खोज कीजिए और लिखिए। तो आपके विचार से अंग्रेज ने पुराना लोटा मतलब क्यों खरीदा था और क्यों, मतलब क्या कारण होगा? तो इसका देखिए आंसर हो जाएगा, अंग्रेज ने यह पुराना लोटा खरीद लिया क्योंकि अंग्रेज और उसके पड़ोसी मेजर डगलस ने पुरानी चीज़ों का संग्रह करने की होड़ लगी रही थी। पिछले वर्ष मेजर हिंदुस्तान से जहांगीरी अंडा लेकर गए थे। अब अंग्रेज़ यह लोटा खरीदकर यह दिखाना चाहता है कि वह भी हिंदुस्तान से अच्छी चीज़ें ला सकता है। यह अकबरी लोटा जहांगीरी अंडे से एक पुश्त पुराना व महँगा था, इसलिए इसका महत्व भी अधिक होगा। वह मेजर डगलस से इस प्रतियोगिता में आगे निकलना चाहता था। तो अंग्रेज़ जो था ना, वो मतलब उसको पुरानी चीज़ें इकट्ठे करने का एक तो शौक भी कह लीजिए, और उसका जो पड़ोसी था ना वो भी पुरानी चीज़ें इकट्ठी करता था। तो वो कुछ टाइम पहले ही जहांगीरी अंडा लेकर के आया था हिंदुस्तान से। तो अब ये जो अंग्रेज़ था वो मेजर डगलस को दिखाना चाहता था कि वो भी भैया हिंदुस्तान से बहुत ही अच्छी अच्छी चीज़ें ला सकता है और वो महँगी भी है, तो क्योंकि ज़्यादा पुरानी है अकबरी लोटा इनके अकॉर्डिंग ज़्यादा पुराना था जहांगीरी अंडे से, तो इसलिए अंग्रेज़ उसको बहुत ही मतलब लोटे को ख़रीदना चाहता था। अब नेक्स्ट है अनुमान और कल्पना। तो इसका पहला क्वेश्चन है, इस भेद को मेरे सिवाय मेरा ईश्वर ही जानता है, आप उसी से पूछ लीजिए, मैं नहीं बताऊंगा। बिलवासी जी ने यह बात किससे और क्यों कही, लिखिए। तो मेरा भेद सिर्फ ईश्वर जानता है और कोई नहीं, मतलब ऐसा क्यों कहा और किससे कहा, ये बताना है। तो इसका आंसर है, बिलवासी जी ने यह बात लाला झाऊलाल से कही क्योंकि बिलवासी जी रुपयों का प्रबंध बहुत ही मुश्किल से किया था।
ये किया था होगा। बिलवासी जी ने रुपयों का प्रबंध बहुत ही मुश्किल से किया था। तो बस यही है कि किससे कही है बात, तो झाऊलाल से कही। और भगवान ही जानता है कि मतलब इसलिए कहा क्योंकि बहुत ही मुश्किल से उन्होंने रुपयों का प्रबंध किया था। नेक्स्ट है, उस दिन रात्रि में बिलवासी जी को देर तक नींद नहीं आई। समस्या झाऊलाल की थी और नींद बिलवासी की उड़ी तो क्यों? लिखिए। तो मतलब रात में नींद नहीं आई मगर समस्या तो झाऊ झाऊलाल की थी, तो बिलवासी की नींद क्यों उड़ गई भाई? इसका उत्तर है, झाऊलाल के लिए बिलवासी जी ने अपनी पत्नी के संदूक से पैसे चोरी किए थे। अब वह अपनी पत्नी के सोने के इंतज़ार में थे ताकि वह पैसे चुपचाप संदूक में रख दें। तो क्यों नींद उड़ी हुई थी भाई बिलवासी जी की? क्योंकि बिलवासी जी ने झाऊलाल के लिए अपनी पत्नी के संदूक से पैसे चुराए थे और फिर वो पैसे दोबारा उन्हें रखने थे, तो जब तक वो सोती नहीं उनकी पत्नी वो रख नहीं पाते, इसलिए भाई बिलवासी जी की नींद उड़ी पड़ी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लेकिन मुझे इसी ज़िंदगी में चाहिए, अजी इसी सप्ताह में ले लेना, सप्ताह के से आपका तात्पर्य सात दिन से है या सात वर्ष से? तो इसका आंसर हमें बताना है। तो देखिए, झाऊलाल की पत्नी को अपने पति झाऊलाल के वादे पर भरोसा नहीं था, तो इन तीन का क्या मतलब है? लेकिन मुझे इसी ज़िंदगी में चाहिए से आप क्या समझते हैं कि क्योंकि झाऊलाल की पत्नी को झाऊलाल की बातों पर विश्वास नहीं था। फिर नेक्स्ट है, क्या हो सकता है कि झाऊलाल कंजूस व्यक्ति थे। फिर अपनी पत्नी, उनकी पत्नी ने पहले कुछ मांगा होगा परंतु उन्होंने हाँ करके भी लाकर नहीं दिया होगा। तो यही है, इन सब जो शब्द थे ना, इन सब का क्या मतलब निकल के आ रहा था, तो जो शब्द थे इनका ये मतलब निकल के आ रहा था। तो ये चैप्टर के हमारे क्वेश्चन आंसर्स हो गए हैं। आपको कैसा लगा वीडियो बता सकते हैं, अच्छा लगा तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करिए। Thank you.